टूनपुर गांव में बहुत सारी खूबसूरत tuni chidiya रहा करती थी। उस गांव में एक दिन कल्लू कौवे की नज़र पड़ जाती है और उस गांव की सबसे खूबसूरत चिड़िया rano chidiya से वो शादी कर लेता है। शादी करने के बाद उसे वो पिकनिक पर लेके जाता है बहुत ही खूबसूरत से हरे भरे जंगल में। rano chidiya अपने पति के साथ बहुत खुश रहती है और कहती है कि सब लोग कहता था कि तुम्हारा पति तो कल्लू कौवा है, वो बिल्कुल सुंदर नहीं है, लेकिन मुझे आप बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि आप मुझे बहुत प्यार करते हैं। कल्लू कौवा उसकी बातें चुपचाप सुनता है। उसे पता था कि उसकी पत्नी बहुत खूबसूरत थी। वो उसे ले जाके कुछ दिनों के बाद दूसरी दुनिया में बेच देने वाला था, इंसानों की दुनिया में। ऐसे वो बहुत सारे ठग काम किया करता था। वो अपनी नई पत्नी रानो के साथ बात ही कर रहा था, तभी उसे वहां से किसी और चिड़िया की चहचहाहट सुनाई देती है और आवाज़ सुनाई देती है। वो सोचता है कि ये कौन है। वो लोग जब पलट के देखते हैं तो पीछे एक शहरी चिड़िया आई रहती है। वो चिड़िया आके कहती है, धोखेबाज, तू तो मेरा सारा पैसा लेके भाग गया और अपनी नई दुनिया बसा लिया। उसे देख के वो rano chidiya घबरा जाती है और कहती है कि तुम शहरी कौन हो, मेरे पति के सामने क्या कर रहे हो आके? अब मुझे तो नहीं लगता कि मेरे पति तुम्हें जानते होंगे क्योंकि ये बहुत दिनों से इस गांव में ही रहते हैं। वो कहती है, तुम मेरा असली रूप देखना चाहती हो तो देख लो, तुम्हारा पति एक नंबर का ठग है, ये बहुत ही खतरनाक आदमी है, ये एक औरत के साथ कभी नहीं रह सकता। और फिर वो अपने असली रूप में आ जाती है। उसका असली रूप देख के रानो घबरा जाती है। कल्लू कौवा भी हैरान हो जाता है और कहता है कि तुम मेरी पत्नी पत्नी फिर तुम मेरी पहली पत्नी रानी हो। वो बिल्कुल घबरा के हकलाने लगता है। तभी वो कहती है, हाँ मैं रानी ही हूँ और मैं तुम्हारा जान ले लूंगी। तभी रानो कहती है, प्लीज़ बहन मेरी मजबूरी समझो, मैं फिर विधवा हो जाऊंगी, मेरे पति को मत मारो, मैं प्रॉमिस करती हूँ कि इनको अच्छाई के रास्ते पे मैं लेके जाऊंगी। कल्लू कौवा भी दिल से माफ़ी मांगता है और कहता है कि आज के बाद वो किसी के साथ कोई गलत काम नहीं करेगा और वो बड़े बड़े आंसू उसके सामने गिरा के रोने लगता है। rani chidiya को दया आ जाता और उसकी आत्मा को शांति मिल जाती। वो ये दुनिया छोड़ के कहती है कि अब मैं मुक्ति पालूंगी, चली जाऊंगी क्योंकि मेरा पहला पति सुधर गया है और तुम किसी भी चिड़िया के साथ अब धोखेबाजी मत करना। ऐसी कहानी देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे, एक लाइक करना ना।